तो फाइनली सस्पेंस से पर्दा उठ गया है। किंग खान की मूवी जवान का Prevue रिलीज कर दिया गया है और भाई साहब क्या तगड़ा Prevue रिलीज किया है। एकदम solid outstanding masterpiece great work. मान गए atlee को जिन्होंने इस मूवी को डायरेक्ट किया है। जैसा कि shahrukh_khan ने प्रॉमिस किया था कि सात सितंबर को सिर्फ पठान का रिकॉर्ड ही नहीं टूटेगा, बल्कि हो सकता है ये मूवी इंडियन सिनेमा में एक नया इतिहास रच दे। जवान का Prevue देख के फील हो रहा है कि प्रभास की मूवी salaar के लिए अच्छे साइन नहीं है। ये तगड़ा कॉम्पिटिशन देने वाले हैं shahrukh_khan Prabhas को, क्योंकि ऐसा Prevue अभी तक इंडिया में नहीं देखने को मिला था। पूरा दिमाग हिल गया है, पता ही नहीं चल रहा कि shahrukh_khan हीरो हैं या विलन। एक दो नहीं बल्कि कई अवतार में दिख रहे हैं shahrukh_khan। Prevue देख के अंदाजा हो जाता है कि जवान में shahrukh_khan का किरदार किस तरह खूंखार और रोंगटे खड़े करने वाला होगा। फिल्म के पोस्टर ने पहले से ही खलबली मचा के रखी थी। पोस्टर में shahrukh_khan पूरी तरीके से बेडेस और पट्टी वाले लुक में नजर आ रहे थे और अब Prevue ने धमाल मचा दिया है। shahrukh_khan लास्ट के एक सीन में अपने चेहरे और सिर पर से पट्टियां खोलते नजर आ रहे हैं, जिसके बाद उनका बोल्ड लुक सामने आता है और मेट्रो में पब्लिक के चेहरे पे जो खौफ दिख रहा है जब shahrukh_khan डांस करते हैं, देख के एकदम अलग ही वाइब आ रही है। Prevue देख के फील हो रहा है कि मूवी में हाई एंड वीएफएक्स पे काम किया गया है, चाहे वो एक्शन हो, थीम हो या फिर लोकेशन हो, सब कुछ एकदम खतरनाक लेवल का है। और सोने पे सुहागा है अनिरुद्ध का बैकग्राउंड म्यूजिक जो कि एकदम फाड़ू है। जवान में shahrukh_khan काफी दमदार डायलॉग बोलते नजर आ रहे हैं, जिसकी एक झलक Prevue में भी दिखाई गई है जब shahrukh_khan ये डायलॉग बोलते हैं, जब मैं विलन बनता हूँ ना तो मेरे सामने कोई और हीरो नहीं टिक पाता है। ये मुझे काफी दमदार लगा। Prevue में ऐसे कई सीन हैं जिसे इस तरीके से दिखाया गया है कि मानो कोई हॉलीवुड की मूवी देख रहे हो। वो चॉपर वाला सीन, ट्रक वाला सीन या फिर shahrukh_khan का ये बैंडेज वाला जंप वाला सीन हो, ये सभी सीन देख के एकदम मजा ही आ गया। फिल्म में दीपिका पादुकोण की स्पेशल अपीयरेंस भी होने वाली है, जिसकी एक छोटी सी झलक Prevue में देखने को मिली है। वहीं नयनतारा पुलिस ऑफिसर के रोल में दिख रही है। वहीं सान्या मल्होत्रा का भी रोल दमदार होने वाला है। एक नाराजगी मुझे ये है कि विजय सेतुपति का बस लुक रिवील किया गया है, बाकी उनके बारे में थोड़ा तो और दिखाना चाहिए था, क्योंकि उनको भी देखने के लिए मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड था। बट ये भी हो सकता है कि उन्हें trailer के लिए बचा के रखा गया हो, क्योंकि ये सिर्फ एक Prevue है। मूवी का trailer तो अभी बाकी है दोस्त। Prevue देख के साफ हो जाता है कि shahrukh_khan का डबल रोल होने वाला है जवान में, जिसमें से एक हीरो होगा तो वहीं एक विलन होगा, ऐसा मुझे लगता है। बाकी तैयार हो जाओ srk की तबाही को देखने के लिए, क्योंकि ये साल तो बस shahrukh_khan का होने वाला है। बाकी अपनी राय कमेंट में बताना कैसा लगा Prevue। Video पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, धन्यवाद।